ये कांटे वाला रास्ता है, और एस का रेजिस्टेंस रिलेटिवली बहुत कम है, मतलब ये फूल वाला रास्ता है। तो करंट जो है वो कौन सा रास्ता सिलेक्ट करेगा? फूल वाला रास्ता। फूल वाला रास्ता यानी रिलेटिवली कम रेजिस्टेंस वाला रास्ता। तो ये किरचॉफ करंट लॉ के हिसाब से करंट स्प्लिट होगा। ये टोटल करंट I है, कुछ पार्ट जाएगा आईजी और कुछ पार्ट यहां पर जाएगा IS, और आगे दोनों मिल जाएंगे आईजी और IS. ये है जंक्शन, जंक्शन पे दोनों मिल जाएंगे और बाहर जाएगा करंट I. तो I is equals to IG plus IS.